Hello friends, welcome to ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे गणित के प्रश्नों की जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, दो संख्याओं का अनुपात चार अनुपात पांच है, प्रत्येक संख्या में से 25 घटाते हैं तो अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है, दूसरी संख्या ज्ञात करो। देखिए कोई भी दो संख्या है ए और बी ले ली मैंने, ए आपकी चार है अनुपात में बी आपकी पांच है, यही तो दिया गया है। प्रत्येक संख्या में से 25 घटाते हैं तो अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है। ठीक है, प्रत्येक संख्या में से 25 घटाते हैं तो अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है। कितना हो जाता है? तीन अनुपात चार हो जाता है 25 घटाने पर। अब देखो अनुपात में कितना घटा रहे हैं। पहले अनुपात चार अनुपात पांच था, हमने चार में से एक घटा दिया तीन, पांच में से एक घटा दिया चार, यानी कि हम अनुपात में तो एक घटा रहे हैं और संख्या में हम कितना घटा रहे हैं 25। इसका मतलब एक अनुपात की वैल्यू 25 के बराबर है। ठीक है, यही तो कह रहा है, एक अनुपात की वैल्यू क्या है 25 के बराबर। तो आपसे पूछ रहा है दूसरी संख्या ज्ञात करो, ए और बी। ए और बी में दूसरी संख्या क्या है आपकी बी है, यानी कि पांच है। ठीक है, जब एक रेशियो बराबर आपका 25 तो पांच रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, 25 का मल्टीप्लाई पांच से कर देंगे 125। सवाल खत्म, बस सवाल खत्म, इतना ही था। बी ऑप्शन प्रश्न का सही जवाब हो गया। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, ए तथा बी की औसत आय 200 रुपए है। ठीक है, सी तथा डी की औसत आय 250 रुपए है। ए बी सी तथा डी की औसत आय क्या होगी? देखिए आपसे पहले बोला है ए प्लस बी की जो औसत आय है वो 200 रुपए है, तो योग कितना हो जाएगा? ए और बी दो व्यक्ति हैं, यानी कि दो संख्या है, संख्या का मल्टीप्लाई औसत से करेंगे तो योग मालूम हो जाएगा, यानी कि योग हो गया 400। फिर सी और डी है, इनका औसत है 250, इनकी आय का जो औसत है वो 250 है। सी और डी भी दो व्यक्ति हैं, दो का मल्टीप्लाई दो से पचास से करेंगे तो इनका योग हो जाएगा 500 रुपया। ठीक है, अब चलिए अच्छा सवाल, ए बी सी डी कितने व्यक्ति हैं? टोटल चार व्यक्ति हैं और टोटल चार व्यक्तियों का योग कितना है? 900 है। ठीक है, इन चारों का औसत पूछ रहा है क्या होगा, तो आप अच्छे से जानते हैं कि संख्या से योग में डिवाइड कर देंगे तो औसत पता लगता है। ठीक है, कटा दो भाई, चार दूने का आठ, एक बचेगा दस, चार दूने का आठ, दो बचेगा बीस, चार पंजे बीस, यानी कि 225 हो जाएगा। सवाल खत्म। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब, सवाल खत्म। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, किसी भिन्न के अंश तथा हर में से प्रत्येक में दो जोड़ने पर तीन बट्टे पांच प्राप्त होता है, मूल भिन्न क्या है?
प्रत्येक में दो जोड़ने पर, यानी कि पहली भिन्न मैंने एक ले लिया, ठीक है, यानी कि हमारे पास चार ऑप्शन है, सब में से उसमें से मैंने पहला ऑप्शन ले लिया। हम क्या करेंगे, प्रत्येक में दो जोड़ेंगे, यानी कि एक में भी दो जोड़ दूंगा तो तीन और दो में भी दो जोड़ दूंगा तो चार हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो हमारी मूल भिन्न क्या है, ये तो तीन बट्टे चार निकल के आ रहा है, ये तो हो नहीं सकता, ठीक है, तीन बट्टे पांच प्राप्त होना चाहिए, ये तो हमारा तीन बट्टे चार प्राप्त हो रहा है। इसमें भी अगर मैं दो जोड़ूंगा तो तीन हो जाएगा और इसमें भी दो जोड़ूंगा तो पांच हो जाएगा, यानी कितना हो गया तीन बट्टे पांच, तीन बट्टे पांच हो गया भाई। दो जोड़ने पर कितना प्राप्त होना चाहिए, तीन बट्टे पांच, और तीन बट्टे पांच प्राप्त हो रहा है, इसका मतलब मूल भिन्न हमारी क्या होगी, एक बट्टे तीन। पहला ऑप्शन प्रश्न का बीस बिल बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। इस तरीके से आप आसानी से कर सकते हो। चलिए आप देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल क्या कह रहा है, दो संख्याओं का गुणनफल 576 है, यदि इनका एलसीएम 144 है तो इनका एचसीएफ क्या होगा। देखिए इनके लिए एक फॉर्मूला होता है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एलसीएम, ठीक है, इंटू एचसीएफ। ये एक फॉर्मूला होता है, इसे आप नोट करके रखें। पहली संख्या दूसरी संख्या, यानी कि दो संख्याओं का गुणनफल 576 है, पहली संख्या दूसरी संख्या दोनों का गुणनफल आपको पहले से दे रखा है 576, दोनों का गुना, ठीक है, पहले से दे रखा है। एलसीएम भी दे रखा है आपके पास 144। पूछा क्या है, एचसीएफ। एचसीएफ पूछ रहा है क्या होगा। आप देखो आसानी से सवाल खत्म हो जाएगा। 144 से 576 कट जाएगा चार बार में, चार बार में कटेगा कि नहीं। इधर क्या बचा आपके पास, एचसीएफ बचा, सवाल खत्म। एचसीएफ क्या हो जाएगा भाई, एचसीएफ हो जाएगा चार, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब प्रश्न का। तो जिन बच्चों को यह फॉर्मूला नहीं पता है नोट करके अभी के अभी लिख लें अपनी नोटबुक में। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, पंद्रह आदमी एक काम को बीस दिनों में कर सकते हैं, दस आदमी इसके दोगुने काम को समाप्त करने के लिए कितने दिन लेंगे। ठीक है, पंद्रह आदमी किसी काम को बीस दिन में कर सकते हैं। फॉर्मूला होता है एम वन डी वन बटे में डब्ल्यू वन बराबर एम टू डी टू बटे में डब्ल्यू टू। एम का मतलब होता है व्यक्ति, तो कितने व्यक्ति हैं, पंद्रह। डी का मतलब दिन, कितने दिन ले रहे हैं, बीस दिन। ठीक है, एक काम को यानी कि वर्क कितना है, एक है, तो बटे में एक लिखिए चाहे मत लिखिए, बराबर दस आदमी यानी कि बाद में कितने व्यक्ति हैं, दस। दुगने काम को, पहले देखिए काम कितना था, एक काम था, हमने लिखा नहीं था क्योंकि एक को लिखने की जरूरत नहीं होती, लेकिन मैंने चलिए लिख लिया। तो कितने दिन में समाप्त करेंगे दोगुने काम को, यानी कि डी टू पूछ रहा है और काम कितना है, दो गुना, यानी कि पहले एक काम था तो एक का दो गुना कितना हो जाएगा, दो काम हो जाएगा। क्लियर। अब इसको सरल कर लीजिए, बस सवाल आपका खत्म है। दो से दस कट जाएगा पांच बार में, और पांच से बीस कट जाएगा चार बार में, पंद्रह से चार से मल्टीप्लाई हो जाएगा पंद्रह चौके साठ, और इधर क्या बचा डी टू, यानी कि कितने दिन में, साठ दिन में। यह सवाल का सही जवाब बी ऑप्शन बिल्कुल सही। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला सवाल है, यदि दो अंकों का योग पंद्रह है और अंतर तीन है तो वह अंक क्या होगा? पहला ऑप्शन अगर मैं लूं तो दो अंकों का योग पंद्रह हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है, आठ सात पंद्रह, ठीक है, आठ सात हो गया पंद्रह। अंतर तीन है तो वह संख्या क्या है? लेकिन इन दोनों का अंतर तो हमारा एक आ रहा है, एक ही तो आ रहा है, चलो ये तो हो नहीं सकता। छह और नौ इनका योग भी पंद्रह है, छह और नौ दोनों का अंतर करूंगा तो मैं अंतर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। क्लियर, सवाल खत्म यहीं पे। इन दोनों का देखिए योग कितना है, पांच और दस का योग पंद्रह और इनका अंतर जो है पांच का है। तीन और बारह का जो योग हो जाएगा पंद्रह, लेकिन अंतर देखिए इनका नौ का है, हमें तो चाहिए अंतर तीन का, तो तीन का अंतर आ रहा है बी ऑप्शन में, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, किसी वस्तु को 1920 रुपए में बेचने पर अर्जित लाभ का प्रतिशत उसी वस्तु को 1280 रुपए में बेचने पर हुई हानि के प्रतिशत के बराबर है। वस्तु को कितने मूल्य में बेचा जाए कि 25% का लाभ हो सके। देखिए ऐसा प्रश्न कभी भी आपके सामने आ जाए कि लाभ और हानि क्या है बराबर, ऐसा प्रश्न कभी भी आए, यानी कि 1920 रुपए में बेचने पर अर्जित लाभ उसी वस्तु को 1280 में बेचने पर हुई हानि के प्रतिशत के बराबर है, यानी कि 1920 में मान लो जो 100 रुपए का लाभ हुआ था तो 1280 में बेचने पर 100 रुपए की हानि हो रही है, तो लाभ और हानि बराबर हो गया। ऐसा सवाल कभी भी आ जाए तो दोनों को मूल्य को जोड़कर, यानी कि 1920 और 1280 को जोड़ दीजिए, दोनों को जोड़कर दो से कर दो डिवाइड, आपका कॉस्ट प्राइस निकल के आ जाएगा। ठीक है, बीच की वैल्यू कॉस्ट प्राइस निकल के आ जाएगी, दोनों को जोड़ के डिवाइड, 1280 1920 को जोड़ देंगे, ये हो जाएगा आपका 3200, दो से कर देंगे हम डिवाइड तो निकल के आ जाएगा 1600। ये हो गया हमारा कॉस्ट प्राइस। अब हमें क्या करना है, वो पूछ रहा है 25% का लाभ हो जाए, यानी कि ये तो हमारे 100% की वैल्यू है। कॉस्ट प्राइस क्या होता है, अपने आप में 100% होता है, ठीक है, 100% होता है, तो 100% होता है यानी कि 1600 रुपए हमारा 100% की वैल्यू है। हमें क्या करना है, 25% के लाभ के लिए 100% की चीज को 125 में बेचना पड़ेगा। परसेंट का मतलब बटे में 100 हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कटा दो, कर दो मल्टीप्लाई, सोलह पंजे अस्सी का जीरो कैरी का आठ, सोलह दुने का बत्तीस, बत्तीस में आठ जोड़ेंगे चालीस, चालीस का जीरो कैरी का चार, सोलह कम सोलह, सोलह में चार जोड़ देंगे बीस, यानी कि दो हजार। ठीक है, क्या हो जाएगा उसका विक्रय मूल्य दो हजार हो जाएगा। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। तो कितने मूल्य में बेचा जाएगा, दो हजार रुपए में बेचा जाएगा, तो उसे क्या हो जाएगा, पच्चीस परसेंट का लाभ हो जाएगा। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, यदि चार आदमी छियानवे मीटर लंबी दीवार को दो दिन में बना सकते हैं तो छह आदमी बहत्तर मीटर लंबी दीवार को कितने दिन में बनाएंगे? फॉर्मूला होता है एम वन डी वन बटे में W one, M two D two बटे में डब्ल्यू टू। ठीक है, इसको करिए। कितने व्यक्ति हैं, चार, चार लिख लो।
चार व्यक्ति हैं। ये है वर्क आपका छियानवे मीटर लंबी दीवार को बनाने का वर्क, यानी कि डब्ल्यू वन कितना है? छियानवे, नाइनटी सिक्स। और कितने दिन ले रहे हैं? चार व्यक्ति दो दिन में वर्क कर रहे हैं छियानवे मीटर लंबी दीवार को बनाने का। बाद में कितने व्यक्ति हो गए? छह व्यक्ति। और वर्क है उनका बहत्तर मीटर लंबी दीवार को बनाने का। कितने दिन लेंगे, यानी कि डी टू पूछ रहा है। इसी को करना है हमें सरल, हल करना है इसी को, ठीक है। चलो कटा लेंगे। अगर मैं इसको देखिए पहले कटाऊं, छह एक कम छह, छह से कट जाएगा ये, छह एक कम छह, छह दूने का बारह, यानी कि बारह बार में छह से कट गया। बारह अट्ठे छियानवे, आठ बार में ये कट गया। दो से कट जाएगा आठ चार बार में, चार से चार कट जाएगा एक बार में, यानी कि डी टू कितना समय लेगा? एक दिन का केवल। इधर बचा एक, इधर बचा डी टू, यानी कि छह व्यक्ति जब हो जाएंगे तो वो एक दिन में ही बना देंगे इतना काम, इतनी लंबी दीवार को एक दिन में केवल। पहला ऑप्शन सही जवाब। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है ए अनुपात बी बराबर आठ अनुपात पंद्रह, बी अनुपात सी बराबर पांच अनुपात आठ, सी अनुपात डी बराबर चार अनुपात पांच है, तो ए डी का मान क्या होगा? चलिए ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, ये चार व्यक्ति हैं। ए का मान आठ, बी का मान पंद्रह, ए का मान आठ, बी का मान पंद्रह। क्लियर इतनी बात? ठीक है, इतनी बात क्लियर। बी का एक और मान है पांच, तो बी के ही नीचे लिखेंगे, बी के नीचे मैंने लिख लिया। फिर सी का मान है आठ, तो सी के नीचे लिखेंगे सी के मान को, लेकिन दूसरी लाइन चालू हो गई है तो यहां लिखना है सी का मान। ठीक है, इतना हो गया क्लियर, इतना क्लियर हो गया ना। चलो अब आगे चलेंगे। सी का एक और मान है चार, तो सी के ही नीचे लिखेंगे यहां पे, और डी का मान है पांच, तो डी के नीचे लिखेंगे, लेकिन ये लाइन जब चालू हो गई है तो यहां लिखना है। सबका मान लिख लिया। अब जो खाली जगह बची है उसके बराबर वाली संख्या, जैसे ये खाली जगह है तो इसके बराबर में पंद्रह है और आठ है, लेकिन आठ नहीं लेना, लंबवत गलत तरीका होता है क्षैतिज वाला लेना इस तरीके से। तो इस तरीके से आप लोगे तो पंद्रह है, ये भी खाली जगह इस तरीके से लोगे तो पंद्रह, ये खाली जगह इस तरीके से लोगे तो आठ, ये खाली जगह इस तरीके से आप लोगे चार, ये खाली जगह इस तरीके से यहां चार आ जाएगा, ये खाली जगह इस तरीके से आप भरोगे पांच आ जाएगा। ठीक है ना। चलो कर लो भाई सबका, मतलब आठ पंजे चालीस, चालीस का पे चार से करोगे एक सौ साठ। ठीक है, हमसे ए और डी का मान केवल पूछ रहा है, ए और डी का केवल पूछ रहा है, तो हम ए और डी का ही निकाल लेते हैं। पंद्रह अट्ठे पांच अट्ठे आठ पंजे चालीस, चालीस का मतलब मैं पंद्रह से करूंगा तो ये हो जाएगा छह सौ। ठीक है, छह सौ हो जाएगा। हमसे ए और डी की वैल्यू पूछा ना, तो ए और डी की निकाल लेते हैं केवल, सवाल यही खत्म है। ठीक है, बार बार क्यों ज्यादा सॉल्व करें। चलो जीरो से यहां जीरो कट जाएगा, ये जीरो से जीरो कट गया। अब इसको कटाऊंगा मैं, दो से कट जाएगा ये आठ बार में, दो से कट जाएगा ये तीस बार में, यानी कि आठ और तीस। अभी और कट सकता है दो से चार बार में और दो से पंद्रह बार में, यानी कि चार अनुपात पंद्रह। चार अनुपात पंद्रह देखिए किस ऑप्शन में है, हमारे डी ऑप्शन में, लास्ट ऑप्शन डी में दे रखा है। ये बिल्कुल सही जवाब है। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है आपका, यदि दो संख्या का योग पिचहत्तर है एवं उनके वर्गों का अंतर पंद्रह सौ है तो दोनों संख्याओं का अंतर क्या होगा? यह सवाल मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, आप इसका आंसर फटाफट से कमेंट कर दो क्या आने वाला है। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।